बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ शेयर करेंगे कि नूडल्स को बॉयल कैसे किया जाता है और मज़े की बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी नूडल्स आप किस तरीके से घर पर बना सकते हैं। तो स्टेप नंबर वन में हम आज से बताएंगे आपको कि नूडल्स को बॉयल कैसे किया जाता है। ये मेरे पास नूडल्स हैं, लंबे वाली स्पैगेटी है और इस तरीके से आप चाहें तो इसको सेंटर में तोड़ कर छोटा कर लें, चाहे तो आप इसको लंबा ही रहने दें। नूडल्स को बिल्कुल उसी तरीके से बॉयल किया जाता है जैसे बिरयानी के लिए चावलों को बॉयल किया जाता है। खुले बर्तन में आपने खुला पानी इस्तेमाल करना है और इसमें फ्लेवर लाज़मी ऐड करिएगा। फ्लेवर हम नमक का ऐड करेंगे क्योंकि अगर नमक के बगैर इसको हम बॉयल करेंगे तो ये फीकी लगेगी। दो चाय के चम्मच हमने पानी में नूडल्स के लिए डाल दिए हैं और दो खाने के चम्मच हम इसमें तेल शामिल करेंगे। तेल इस वजह से शामिल किया जाता है कि बॉयल होने के दौरान जो नूडल्स हैं वो आपस में भी ना चिपकें और ना ही बर्तन के साथ चिपकें। तेल डालने के बाद फिर भी जब भी पानी को उबाल आ जाए तो हल्का हल्का सा इसको हिलाते रहें क्योंकि इनके अंदर स्टार्च होता है, ये आपस में चिपक जाती हैं, तो इनको अलहदा करते जाएं। तकरीबन 12 मिनट के बाद ये ज़बरदस्त हमारी ये नूडल्स बॉयल होकर तैयार हो चुकी है। वैसे जो भी पैकेट लें उसके पीछे इंस्ट्रक्शन लिखी होती है, आप वहाँ से टाइम नोट कर सकते हैं कि कितनी देर तक आप इनको बॉयल कर सकते हैं। तो पानी हमने निकाल लिया है। जब भी पानी निकालें ऊपर से नॉर्मल टेम्परेचर का आप पानी डालें, जो कि नॉर्मल किचन में पड़ा होता है पानी, वो डाल दें। थोड़ा सा आप इसमें तेल डाल दें और मिक्स करें और ज़बरदस्त आपकी नूडल्स जो हैं वो बॉयल होकर तैयार हो चुकी है। इनको साइड पर रखते हैं। आ जाते हैं चिकन की तरफ। तो चिकन मेरे पास है 250 ग्राम। अब आप चाहें तो इसको लंबा लंबा स्ट्रिप में काट लें और अगर आप चाहें तो आप इसको क्यूब में भी काट सकते हैं। तो अच्छी मैरिनेशन चिकन के लिए आपको हमेशा मैं बताती हूँ कि चिकन को धोकर आपने टोकरी में रखकर पानी अच्छे से खुश्क कर लेना है। पानी खुश्क होगा तो तभी अच्छे से चीज़ें जो मसाले हैं ऊपर चिकन के लग सकेंगे। तो एक चौथाई चाय का चम्मच नमक और एक चौथाई चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और दो खाने के चम्मच हमने सिरका ऐड कर दिया है। सिरके की बजाय आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं या फिर आप सिंपल लहसुन का पेस्ट भी लगा सकते हैं। तो इन तीनों चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और तकरीबन 15 मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे तो उसमें आपने एक चौथाई कप एक चौथाई कप आपने तेल का शामिल कर देना है। तेल गरम हो जाएगा तो एक खाने का चम्मच आपने चॉप किया हुआ लहसुन डाल देना है और एक छोटा चम्मच चाय वाला आपने चॉप किया हुआ अदरक का शामिल कर देना है। इन दोनों चीज़ों को फ्राई करेंगे यहाँ तक कि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अदरक और लहसुन की खुशबू में बहुत ही ज़बरदस्त आपकी ये नूडल बनकर तैयार होंगी।
तो जब ये दोनों चीज़ें लाइट ब्राउन कलर की हो जाएं तो मैरिनेट किया हुआ आपने इसमें चिकन डाल देना है और चिकन को भी हम इसमें फ्राई करेंगे। चिकन बहुत जल्दी कुक हो जाता है, छः से सात मिनट लगते हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं चिकन का पानी भी खुश्क हो चुका है और जो चिकन के पीस हैं उनके ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर भी आ चुका है। अब बाकी की सब्ज़ियां हम ऐड करेंगे और वहाँ यहाँ पर एक कप आपने जूलियन कट कटी हुई गाजर लेनी है, एक कप आपने बंद गोभी का इस्तेमाल करना है और एक शिमला मिर्च बीज निकाल के जूलियन कट करके वो भी आपने ऐड कर देनी है। तो इसके बाद हम इन तमाम चीज़ों को फिर दोबारा मिक्स करेंगे क्योंकि जो सब्ज़ियां अब हमने डाली हैं हमने इनको फ्राई करना है। यहाँ पर फ्लेम थोड़ी सी मीडियम पर ही रखिएगा ताकि जो सब्ज़ियों के अंदर का पानी है वो खुश्क हो जाए। हमने सब्ज़ियों को गलाना नहीं है, सिर्फ इनका हल्का सा क्रिस्पीपन इनमें रहने देना है। दो से तीन मिनट लगेंगे। अब मैंने इसमें दो खाने के चम्मच सोया सिरका डाल दिया है। सोया सॉस डालेंगे दो खाने के चम्मच, दो खाने के चम्मच ही हम इसमें Chilli Souce के ऐड करेंगे। ये इसके बाद तीनों सॉस डालने के बाद एक आधा कप आपने इसमें टोमेटो Ketchup का शामिल कर देना है। इन तमाम चीज़ों को दोबारा हम मिक्स करेंगे और टोमेटो Ketchup डालने के बाद एक थोड़ी सी हल्की सी ग्रेवी तैयार हो जाएगी। अगर आपके पास टोमेटो Ketchup नहीं है तो दो टमाटर का पेस्ट बनाइए, वो डाल सकते हैं, लेकिन उसको आपको थोड़ा सा इसमें पकाना पड़ेगा। तो बॉयल की हुई नूडल्स हम इसमें ऐड कर देते हैं। आपने यहाँ पर नोट किया है मैंने अभी इसमें कोई भी मसाले ऐड नहीं किए, नमक मिर्च वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया। तो पहले हम नूडल्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमेशा मैं आपको कहती हूँ कि जब भी आप स्पैगेटी बनाएं, पास्ता बनाएं, तो थोड़ी थोड़ी नूडल्स करके ही आप उसको मिक्स किया करें ताकि जो मिक्सिंग है वो बहुत अच्छे तरीके से हो पाए। तो यहाँ पर नूडल्स को मैंने तमाम चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। सिर्फ दो मसाले हैं, नमक है एक चाय का चम्मच और एक चाय का चम्मच यहाँ पर कुटी हुई या पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर आप ऐड करेंगे। अगर आप थोड़ा सा स्पाइस और करना चाहते हैं तो कुटी लाल मिर्च एक चाय का चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे। ज़बरदस्त सी हमारी आज की noodles ki recipe तैयार है। वीडियो पसंद आई है लाइक करें। खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।